नमस्कार, bharatexpressmp डिजिटल में आपका स्वागत है। मैं हूं हरिशंकर कुमार। मध्य प्रदेश में टिकट बंटवारे के बाद सभी प्रत्याशी अपनी अपनी तैयारियों में जुटे हुए हैं। वहीं चुनाव आयोग ने भी अपनी कमर कस ली है, जिससे कि सभी उम्मीदवार नियमों के हिसाब से ही तैयारी करें। हालांकि इसके बावजूद भी कांग्रेस के एक प्रत्याशी ने कुछ ऐसा कर दिया जिससे उसके टिकट फाइनल होने पर आंच आ गई। दरअसल उज्जैन दक्षिण से कांग्रेस प्रत्याशी चेतन यादव ने अपने स्वागत के लिए एक जुलूस निकाला और उत्साहित होकर DJ बजवाया। ऐसा करना उनके लिए भारी पड़ गया क्योंकि उन पर आचार संहिता के उल्लंघन का मामला दर्ज हुआ। इससे पहले उन्हें केवल रैली निकालने की अनुमति मिली थी। आपको बता दें कि चुनाव आयोग ने पूरी कमर कस ली है। आदर्श आचार संहिता के पालन करवाने को एफएसटी की टीम पूरी तरह से तैयार है। इस दौरान उसे खबर मिली थी कि दक्षिण उज्जैन में एक कांग्रेस प्रत्याशी शहीद पार्क से एक रैली निकाल रहे हैं। एफएसटी की टीम को मिली थी सूचना। एफएसटी की टीम रैली की सूचना के साथ कोई को सूचना देने वाले ने यह भी बताया था कि इस रैली में आचार संहिता का उल्लंघन हो रहा है। इसके बाद तुरंत एसएसटी की टीम वहां पहुंचती है और उल्लंघन की मिली शिकायत की जांच करती है। उसके बाद वो वहां से माधव नगर पहुंचकर मामले का विवरण दिया। इसके तुरंत बाद एसएसटी की टीम वहां पहुंचती है और उल्लंघन की मिली शिकायत वहां सच साबित होती है। इसके बाद टीम ने थाना माधव नगर पहुंचकर मामले का विवरण दिया। इसके बाद मामले में कार्रवाई करते हुए पुलिस ने कांग्रेस प्रत्याशी के खिलाफ धारा 188 और प्रदेश कोलाहल नियंत्रण अधिनियम सात ऑब्लिक पाँच के तहत मामला दर्ज किया। कांग्रेस प्रत्याशी की रैली में बज रहा था DJ. इस पूरे मामले पर एडिशनल एसपी गुरुप्रसाद पराशर ने बताया कि एफएसटी की टीम को चेकिंग के दौरान शहीद पार्क पर उज्जैन दक्षिण से कांग्रेस प्रत्याशी चेतन यादव की रैली में दी गई अनुमति का उल्लंघन होने की जानकारी मिली थी। इसके बाद टीम वहां पहुंची तो खबर की पुष्टि हो गई। कांग्रेस प्रत्याशी को केवल रैली निकालने की ही इजाजत दी गई थी, लेकिन रैली के साथ वहां DJ भी बजा दिया गया। इस मामले में कांग्रेस प्रत्याशी यादव पर धारा 188 मध्य प्रदेश कोल-, कोलाहल नियंत्रण अधिनियम सात बटा पाँच के तहत प्रकरण दर्ज किया गया है। तो कई बार प्रत्याशी टिकट मिलने के उत्साह में कुछ ऐसा कर जाते हैं कि आगे उन्हीं के लिए मुसीबत बन जाती है। इस मामले में भी कुल, कुल मिलाकर ऐसा ही हुआ है। तो प्रत्याशी को इससे पहले भी चुनाव आयोग के निर्देश दिए जाते रहे हैं, लोगों को जाग-, उनमें जागरूकता फैलाने की भी कोशिश की गई है। बार-बार बताया गया है कि नियम कानून के तहत ही अपना काम करें, अपना प्रचार करें, लोगों से बात करें ताकि आचार संहिता के उल्लंघन में न फंसें। लेकिन कई बार ज़्यादा उत्साहित, अति उत्साहित होकर प्रत्याशी ऐसा कर बैठते हैं और फिर मुसीबत में फंस जाते हैं, कभी-कभी तो उनकी टिकट ही फंस जाती है। आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। देश और दुनिया की ताज़ा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए bharatexpressmp डिजिटल।